लेटिस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूले बैल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल चले बात शिमला की करते हैं शिमला विधान सभा में बजट सत्र के दस्वे दिन सदन में सत्ता पक्ष और विपक्ष में कई मुद्दो पर तकरार देखने को बिली इस दोरान सतलूज जल विद्यूत निगम पर यूजना को लेकर भी विपक्ष ने जमकर बवाल काटा और जैराम सरकार को हिदायत दी कि SJVL को NTPC में विले करना हिमाचल के हित में नहीं है और ना ही विले किस प्रक्रिया को बरदाश ही किया जाएगा मुख्यमंत्री जैराम ठाकूर ने कहा कि हिमाचल के गौरव के साथ समझोता नहीं करने देंगे विपक्ष राजनीती के लिए इसे मुद्धा बना रहा है नेदा प्रदिपक्ष मुकेश अगनी होत्री का इस पूरे मामले को लेकर बड़ा बयान सामने आया है साफत और पर केंदु सरकार हिमाचल के हितों पर अधिग्रहन कर रही है विपक्ष निगम का विले का एंटीपीसी में विले को लेके था तब भी हमने इनको आगाह कर दिया था और मुक्ष मंतरी ने आज भी कहा है कि उन्होंने दिल्ली में बात किया उस मसले में भी और हम चाहते हैं कि यह जो हमारे संस्थान है जो कि हिमाचल की प्रतिष्ठा के साथ जुड़े हुए हैं इनको बचा के रखा जाए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूले बैल आइकन और सबस्क्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल